जय हिंद एवरीवन। इस बार हम लोग फिर से लेके आए हैं एक बहुत ही एक्साइटिंग टॉपिक जो बहुत ही फेवरेट है मेरा, वो है Human Eye. और इस Human Eye को हम लोग नीट के बेसिस पे पढ़ेंगे। नीट के बेसिस पे हम लोग पढ़ेंगे तो इसमें दो हिस्से देखेंगे, Anatomy of Human Eye और दूसरा है मैकेनिज्म ऑफ विजन। तो ये Human Eye का जो एनाटॉमी, एनाटॉमी मतलब कि जो संरचना है उस तरह से किस तरह की वो कौन कौन से पार्ट्स है उस Human Eye में, किस किस तरह का संरचना है उसमें, वो देखेंगे और किस तरह से हम लोग आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं वो देखेंगे।
ये आपके स्क्रीन पे है इस Human Eye, जो नंबर एक हम लोग देख रहे हैं ये ग्लैंड है और इसको हम लोग लैक्रिमल ग्लैंड कहते हैं। इसमें से फ्लूइड निकलता है और हमारी आंखों में जाता है, जिसको हम लोग आंसू के तौर पे देख सकते हैं, और ये हमारी आंखों को क्लीन करता है, कोई भी माइक्रोबियल इन्फेक्शन से बच होने से बचाता है। यहाँ पे कुछ पुंगटा है, लैक्रिमल पुंगटा, जिसके द्वारा कुछ आंसू तो बाहर टपक जाते हैं और जो बचते हैं वो लैक्रिमल पुंगटा से नंबर सेवन से अंदर चले जाते हैं। ये जुड़े हैं ऊपर और नीचे की तरफ से, जो ट्यूब है, जो डक्ट है, उसे हम लोग कहते हैं क्यूनिकुलाई, इंफीरियर नीचे वाले के लिए और फिर सुपीरियर ऊपर वाले के लिए। फिर वहाँ से क्यूनिकुलाई से वो हमारे नेजल एरिया में जाएगा, जो कि नाक वाला नेजोफेरिंक्स है, वहाँ पे वो चला जाता है। अब हम लोग बात करते हैं कि ऊपर वाला जो आईलिड है, जिसको हम लोग पेपिवरा भी कहते हैं, और अपर और इंफीरियर पेपिवरा मतलब आईलिड के बारे में बात करते हैं, जो हम लोग कहते हैं पलके। अंदर अगर आप देखेंगे तो ये स्क्लेरा है और ये जो लाइन लाइन जैसे स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये इसको हम लोग कहते हैं कंजक्टिवा। अगर ये इसी में इन्फ्लामेशन हो जाता है तो हम लोग कंजक्टिवाइटिस भी कहते हैं। अब हम लोग इस पर थोड़ा बात कर लेते हैं आई के मसल से, जिसकी वजह से हम अपनी आंखों को दाएं बाएं ऊपर नीचे घुमाते हैं। ये जो आई बॉल से जुड़ा हुआ मसल है नीचे की तरफ नंबर एक, इसे कहते हैं सुपीरियर इरेक्टस, जो कि जुड़ा होता है, कंट्रोल करता है जिसको नंबर थ्री क्रेनियल नर्व, जिसको हम लोग कहते हैं ऑक्यूलोमोटर नर्व। इसकी वजह से हमारी आँख ऊपर की तरफ देख पाती हैं। और, और उसके बाद से जब हम लोग बात करेंगे सेकंड वाले के बारे में, जो आप फोर्थ नंबर देख रहे हैं आई बॉल से जुड़ा हुआ ये है लेटरल इरेक्टस, और लेटरल इरेक्टस को कंट्रोल करने वाला होता है नंबर सिक्स क्रेनियल नर्व, जिसका नाम है एब्डुसेंस। कौन सा है? एब्डुसेंस। तो इसकी वजह से हम लोग अपनी आंखों को दाएं घुमा पाते हैं। तो ये बात समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है कि ये मसल्स किस तरह से रोल प्ले करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि।
जो नंबर सिक्स आपको दिख रहा है नीचे, ये इंफीरियर ऑब्लिक है। इंफीरियर ऑब्लिक एक्चुअली में क्या है कि अगर ये पीछे की तरफ खींचता है, पीछे की तरफ खींचता है तो हमारी आंख आगे की तरफ झुकेगी, तो ये फॉरवर्ड मूवमेंट के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक, आगे की तरफ झुकती है। और नंबर सिक्स जो आप यहाँ पे देख रहे हो उसको कंट्रोल करता है क्रेनियल नर्व थ्री, जो कि इंफीरियर ऑब्लिक को जो कंट्रोल करता है क्रेनियल नर्व वो है नंबर सिक्स। अब हम लोग बात करते हैं पीछे की तरफ जो आप लोग देख रहे हैं टू नंबर, ये है इंफीरियर इरेक्टस, और इंफीरियर इरेक्टस को भी कंट्रोल करता है क्रेनियल नर्व थ्री जो कि ऑक्यूलोमोटर है। ये डाउनवर्ड रोटेशन के लिए इम्पोर्टेंट है, ये पीछे की तरफ तनता है तो हम नीचे की तरफ आँख झुका पाते हैं। तो ये बात आपको यहाँ तक तो समझ में आ गई। अब ये जो वाइट कलर का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है नंबर सिक्सटीन, ये है ऑप्टिक नर्व। जो भी सेंसेज आते हैं उसको इम्पल्स ऑप्टिक नर्व से लेके चली जाती है ब्रेन में। नंबर थ्री वाला जो देख रहे हैं वो है मीडियल इरेक्टस, ये बीचों बीच होगा आई के, और इसको जो कंट्रोल करता है वो है oculomotor nerve. Now it is again third number cranial nerve. तो इस तरह से हम लोग ने कुछ आई के मसल्स के बारे में बात की। और अब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो नंबर फाइव सुपीरियर ऑब्लिक वो जुड़ा हुआ है एक लिगामेंट से, और ये जो लिगामेंट आप देख रहे हैं वो आई के मसल्स को, आई के मसल्स को ऑब्लिक, सुपीरियर ऑब्लिक से जोड़ता है। एक्चुअली में सुपीरियर ऑब्लिक भी आई के मसल्स है, और ये कभी भी अगर खींचती है तो हमारी आंख नीचे की तरफ जाएगी, ठीक है। तो ये ध्यान से समझना है कि सुपीरियर और इंफीरियर ऑब्लिक का रोटे, रोटेशन में उल्टा होता है, जैसे आगे जाएगी तो पीछे जाएगा आई, और इंफीरियर और सुपीरियर ऑब्लिक पीछे जाता है तो आई आगे की तरफ झुकेगी, आगे की तरफ देखेगी। होप सो कि ये चीज़ें मैं आपको समझा पा रहा हूँ। ये जो क्रेनियल नर्व कंट्रोल करता है इसको भी क्रेनियल नर्व फोर, तो ट्रॉक्लियर जो नर्व है वो फोर ट्रॉक्लियर नर्व सबसे छोटा होता है ट्रॉक्लियर नर्व। अब हम लोग बात करते हैं आई के पार्ट्स के बारे में। ये कॉर्निया है, स्क्लेरा का ही आगे का एक्सटेंशन जो होता है वो कॉर्निया होता है, जो कि एकदम ट्रांसपेरेंट होता है। स्क्लेरा जो है ये इस कॉर्निया को बना रहा है, और स्क्लेरा ओपेक होता है, इसमें लाइट ट्रांसमिट नहीं हो पाती, ट्रांसपेरेंट नहीं होता है। अब हम लोग इसको थोड़ा सा ऊपर से हटाते हैं।
नीचे वाला लेयर, ये जो लेयर है कोरॉइड, ये वेस्कुलर होता है, इसमें ब्लड वेसल्स वगैरह सब आते हैं और इसी की जो आगे की संरचना होगी वो बनाता है सिलियरी बॉडी। और यहाँ पे नंबर टेन जो आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे जो बीच में देख रहे हैं उसको हम लोग कहते हैं आइरिस। सिलियरी बॉडी अपने आप में दो भागों में बटा होता है, सिलियरी मसल्स और ciliary process. Ciliary process aqueous humour बनाने का काम करते हैं। एक्वस ह्यूमर बनता है फिर वापस ख़त्म होता है फिर बनता है, इस तरह से होता है। लेकिन सिलियरी मसल्स जो होते हैं वो आई के लेंस के मूव मतलब साइज को घटा बढ़ा सकते हैं, एकोमोडेशन में हेल्प करता है लेंस की फोकस को बदलने में। ये जो है ये है प्यूपिल और ये घिरा हुआ है आइरिस मसल से। आइरिस का जो फंक्शन होता है वो पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक के हिसाब से बदलता है। सिंपैथेटिक में वो कॉन्ट्रैक्ट सॉरी रिलैक्स करता है, जिसकी वजह से हमारे प्यूपिल का साइज छोटा बड़ा होता है। अब इसको हटाते हैं तो हम लोग देखेंगे कि अंदर वाला जो भाग था ये एक्वस ह्यूमर का होगा। लेंस के आगे वाला जो भाग है ये तो आइरिस है और ये सिलियरी मसल्स का पार्ट। तो लेंस का जो आगे वाला भाग है वो उसको एक्वस ह्यूमर से हम लोग डिफ्रेंशिएट करते हैं। आगे वाला भाग आँख में ये जो गड्ढा आप देख रहे हैं ये वाला चीज़, इसमें एक्वस ह्यूमर भरा हुआ रहता है। ये अंदर वाला जो लेयर है वो है रेटिना का लेयर और इसी पे इमेज बनता है और हम लोग किसी चीज़ को देख पाते हैं। ये है लेंस। और लेंस क्या करता है, चीज़ कॉन्वेक्स लेंस होगा, ये आपको इम्पोर्टेंट याद रखना, हमारे आँख में कॉन्वेक्स लेंस होता है। ये लाइट को कन्वर्ज करता है। कहाँ कन्वर्ज करता है? कन्वर्ज करने का मतलब कि मिलाता है। कहाँ पे? हमारी रेटिना पे जाके लाइट को मिलाता है, जिसकी वजह से हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को प्रॉपरली देख पाते हैं। रेटिना पे जो इमेज बनता है कभी भी उल्टा बनता है, हमारा ब्रेन उसको समझ के उसको सीधा हमें दिखाता है। इसके अंदर का जो आप प्लास्टिक के अंदर वाला जो भाग देख रहे होंगे, जो आई लेंस के पीछे वाला भाग होगा, उसको हम लोग विट्रस ह्यूमर कहते हैं। और विट्रस ह्यूमर ज़िंदगी में एक ही बार बनता है जन्म के समय, और जन्म से आपकी मृत्यु तक विट्रस ह्यूमर कभी भी घटता बढ़ता नहीं है, वो सेम रहता है और नहीं बाद में बढ़ बनता है, ना ही ख़त्म होता है। तो विट्रस ह्यूमर ज़िंदगी में एक ही बार बनता है, ये बात आप लोग याद रखोगे। इसको हटाने पे आपको अब देखेगा अंदर की तरफ बहुत सारे रेटिना का लेयर और रेटिना में हम लोग कुछ तीन पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे।
उससे पहले हम लोग बात करते हैं कि जो रेटिना होता है वो तीन लेयर से बना होता है, photo receptor cell, bipolar cells और गैंग्लियन। तो फोटो रिसेप्टर सेल्स में रोड और कॉन सेल्स होते हैं। ट्वेंटी वन नंबर जो आप लोगों को दिख रहा है वो है मैकुला लूटिया, और इसी के अंदर एकदम होता है फोविया सेंट्रलिस, जिसको कॉन सेल्स जहाँ पे बहुत ज़्यादा इकट्ठा होता है, और ये दिखने में कैसा होता है, येलो स्पॉट्स की तरह दिखते हैं। ये कॉन सेल की वजह से एक विजुअल एक्यूटी होती है, जिसकी वजह से हम लोग शेप साइज वगैरह सब एकदम समझ पाते हैं। और उसके बाद से हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव नंबर की, जो कि है ब्लाइंड स्पॉट। यहाँ पे एक्चुअली में रेटिना मौजूद नहीं होता, जिसकी वजह से यहाँ पे कोई इमेज नहीं बनता है। ब्लाइंड स्पॉट के ही रास्ते सारे नर्व निकल के जाते हैं और ऑप्टिक नर्व से होते हुए फिर फाइनली वो ब्रेन तक जाते हैं। मैसेजेस को रेटिना से ब्रेन तक पहुँचाने का काम करते हैं। ये है optic chiasma. Thank you for watching. अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो comment में पूछिए।